हेलो प्यारे बच्चों, आशा करती हूँ कि आप सब स्वस्थ। ये है आपकी इंग्लिश की WORKSHEET नंबर 24 जो आज आपको 21 दिसंबर 2020 को करनी है। देखिए कितनी बढ़िया सी डेट है आज और अच्छे से काम करना है, कितना कलरफुल WORKSHEET है। Two one twenty one, one two twelve और ट्वेंटी ट्वेंटी इंटरचेंजेबल डेट्स। वन को आगे कर दो या टू को आगे कर दो और ट्वेंटी ट्वेंटी कितनी मज़ेदार डिजिट्स। देखिए आज आपकी जो WORKSHEET है वो fair play जो आपका पहले से चल रही है चैप्टर उसी से रिलेटेड है। तो fair play में we read that Jumman and Algu were good friends and Jumman aunt requested for a monthly allowance from Jumman after she transferred all her property to him. When mistreated, she decided to go to the panchayat for help. Now let us read what happened next. तो यहाँ पर क्या है, जुम्मन और अलगू बहुत अच्छे दोस्त थे, एक दूसरे के फैमिलीज़ का भी ध्यान रखते थे। लेकिन जुम्मन की आंटी जब उन्हें अच्छे से ट्रीट नहीं किया जा रहा था तो उन्होंने रिक्वेस्ट की कि मुझे मंथली अलाउंस दिया जाए, कुछ मनी दी जाए, क्योंकि उन्होंने अपनी सारी प्रॉपर्टी जुम्मन के नाम कर दी थी। और जब जुम्मन नहीं माना तो आंट ने डिसाइड किया कि वो पंचायत की हेल्प लेंगी। तो देखिए आगे क्या हुआ, अब पंचायत ने क्या किया, तो देखिए the panchayat was held the same evening under an old banyan tree. तो सेम उसी शाम एक पुराने बरगद के पेड़ के नीचे पंचायत, जो ग्राम सभा, जो मीटिंग होती है, आपने पढ़ा है ना ग्राम पंचायत की ग्राम सभा, तो वो सभा हुई। वहाँ पर Jumman stood up and said the voice of panch is the voice of God. तो जुम्मन खड़ा हुआ और उसने कहा कि जो पंच की आवाज़ है वही भगवान की आवाज़ है, जो वो वर्डिक्ट देंगे, जो उनका फैसला होगा वही मान्य होगा। Let my aunt nominate the head panch. तो आंट को कहा गया कि आप नॉमिनेट करिए हेड पंच, कि आप पांच पंच में से किसको हेड मानेंगे। I will abide by her decision. और उन्होंने कहा जो मेरी आंटी जिसको डिसाइड करेगी मैं उनके डिसीजन के साथ सहमति रखता हूँ। I the panch knows neither friend nor enemy. अब ये क्या कहा जुम्मन, अब यहाँ पर आंटी ने कहा कि जो पंच होते हैं वो ना तो वो कोई दोस्त होते हैं ना कोई वो दुश्मन होते हैं। What do you say to Algu Chaudhary. तो उन्होंने कहा कि अलगू चौधरी को मैं नॉमिनेट करती हूँ। The the old lady announced. Fine, replied Jumman, hiding his joy over this unexpected piece of luck. उसने कहा ठीक है, लेकिन वो ये छुपा रहा था, वो बहुत खुश था कि जो उसका दोस्त है वही पंच है, तो वो ज़रूर उसके फेवर में बात करेगा। चाची, you are aware of my friendship with Jumman. अब अलगू ने कहा चाची आप जानती हो कि मैं जुम्मन का फ्रेंड हूँ। I know that, replied the aunt. Aunty ने कहा मुझे पता है कि तुम उसके फ्रेंड हो, but I also know that you will not kill Your conscience for the sake of friendship लेकिन मैं ये भी जानती हूँ कि आपने जो आप मोरल सेंस है उसको किल नहीं करोगे, आप मेरे साथ गलत नहीं करोगे अपनी फ्रेंडशिप की वजह से। God lives in the heart of Panch जो भगवान है वो रहते हैं पंच के दिल में। His voice is the voice of God और उसकी आवाज़ जो होती है वो भगवान की आवाज़ होती है। And the old lady explain her case और ओल्ड लेडी ने अपना केस जो अपनी बात थी वो एक्सप्लेन करनी शुरू की। Jumman said Algu you and I are old friends your aunt is as dear to me as you तो जुम्मन ने कहा कि ये जो जुम्मन, ये अलगू जुम्मन को बुला रेफ़र करते हुए कह रहे हैं, जुम्मन देखो, तुम्हारी जो आंटी है, तुम मेरे बहुत पुराने दोस्त हो और जो तुम्हारी आंटी है वो मेरे लिए भी उतनी ही प्रिय है जैसे तुम्हारे लिए प्रिय हैं। Now I am a panch और अब मैं एक पंच हूँ। You are equal before me aunty और तुम you and aunt are equal before me मेरे लिए दोनों बराबर हो। What have you to say in your defence क्या तुम अपने डिफेंस में कुछ कहना चाहते हो? अब उसने बोलना शुरू किया जुम्मन ने। थ्री इयर्स अगो तीन साल पहले began the aunt transfer her property to me aunty ने मुझे अपनी प्रॉपर्टी सारी ट्रांसफ़र की। I promise to support her as long as she lived और मैंने उन्हें प्रॉमिस किया कि जब तक वो जीवित रहेंगे मैं उनकी सपोर्ट करूँगा। I don't I have done what I could जो मैं कर सकता था मैंने किया। There have been a couple of quarrel between my wife and her और यहाँ कुछ लड़ाइयाँ हुई जो मेरी वाइफ और मेरी आंटी के बीच में कुछ बहस, कुछ कुछ थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स हो गई थी but I can't stop it लेकिन मैं उसे रोक नहीं सका। Now my aunt is claiming a monthly allowance from me this is not possible अब मेरी आंटी जो है वो मुझे, मुझसे महीने के कुछ पैसे मांग रही हैं जो मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। That's all I have to say और बस इतना मैं आपको कहना चाहूँगा। On the basis of above reading of your passage write answers to the question that follow तो अब जो आपने ऊपर पैसेज पढ़ा बेटा, उसके बेस पे इन क्वेश्चंस के आंसर्स लिखने हैं। तो पहला है where was the panchayat held at the same evening same evening में पंचायत कहाँ पर हुई थी? तो panchayat was held same evening देखो बेटा क्वेश्चन से ही आंसर होता है। द पंचायत और आपका हेल्पिंग वर्ब आगे आ जाएगा यहाँ पे। The panchayat was held at the same evening under an banyan tree तो बेटा यहाँ पे देखो जब क्वेश्चन बनाते हैं तब हम हेल्पिंग वर्ब आगे लेके जाते हैं डब्ल्यू एच फैमिली के साथ। जब आप इसका आंसर कर रहे हो तो ये यहाँ पर सब्जेक्ट के बाद आ जाता है। Who was nominated अब यहाँ पे क्या आ गया? जो पंचायत थी वो कहाँ हुई थी? एक ओल्ड एक पुराने बरगद के पेड़ के नीचे हुई थी उसी शाम। Who nominated who was nominated as the head panch and by whom तो अलगू को नॉमिनेट किया था। Algu was nominated as the head panch by old aunt जो बुज़ुर्ग आंटी थी, चाची थी, उन्होंने ही अलगू को नॉमिनेट किया था head panch. Who said the following words to whom, किसने किसको कहा, जो आप हिंदी में करते हैं वही यहाँ पर है, who said to whom. The panch knows neither friend nor enemy, ना तो पंच कोई दोस्त को जानता है ना दुश्मन को। तो ये किसने कहा था? Old aunt said to Jumman. Old aunt जो थी उन्होंने जुम्मन से कहा। उसके बाद है I have done all I could, Jumman said to Algu. उसने कहा था जो मैं कर सकता था मैंने किया, तो जुम्मन ने ऐसा कहा अलगू को। नेक्स्ट है what have you say to in your defence, आप अपने बचाव में क्या कहना चाहते हो। तो अलगू हेड पंच था, उसने जुम्मन से कहा आप अपने बचाव में क्या कहना चाहते हो, तो Algu said to Jumman. Then बेटा अब इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन जो है, अगला क्वेश्चन है चूज़ द करेक्ट मीनिंग। तो चूज़ द करेक्ट मीनिंग में पहला है, जब आप देखो ये वर्ड है ना, आप अपने बचाव में क्या कहना चाहते हो, तो डिफेंस, ये डिफेंस वो लड़ाई वाला नहीं है, यहाँ पर है आप अपने जवाब में क्या कहना चाहते हो, तो an argument in support of something, अपने सपोर्ट में क्या कहना चाहते हो। डिसीजन, डिसीजन क्या होता है, अ चॉइस ऑफ जजमेंट, कि अब क्या उन्होंने जजमेंट दी, क्या न्याय दिया, क्या उनका निश्चय उन्होंने क्या किया। कंसाइंस, कंसाइंस क्या बेटे, ये साइंस नहीं है, मोरल सेंस है, आपकी अंतरात्मा, आपकी नैतिक जो हमारी अंदर की आवाज़ होती है जो हमें कुछ गलत काम नहीं करने देती। उसके बाद है Covid appropriate behaviour, to stay safe against COVID nineteen, wear a mask, take care of physical distance of six feet और टू यार्ड्स, और बेटा साथ ही साथ maintain regularity in washing your hands with soap and water. बेटा अपने हाथों को धोइए साबुन पानी से, दूरी का ध्यान रखिए, शारीरिक दूरी जो है उसका ध्यान रखिए, मास्क ज़रूर पहनिए, बिना बात घर से बाहर मत जाइए, और साथ ही साथ खुद भी जागरूक रहिए, अपने परिजनों को भी जागरूक रखिए। समय समय पर इस बात को याद दिलाने से सिर्फ यह है कि हम सब इसे फॉलो करते रहें, कोविड नाइन्टीन को स्प्रेड होने से रोक सकें और अपनी जिम्मेदारी को पूरा करें। आशा करती हूँ आप समय से अपना काम करेंगे, अच्छे से काम करेंगे, चैप्टर को भी ज़रूर पढ़ेंगे बुक से। Keep learning and enjoying, stay blessed and healthy. और बेटा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए और आप समय पर अपना काम कर सकें। Thank you, have a nice day.